Hello everyone, I welcome you all to this incredible platform of Learn with Mizu. कैसे हैं आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और अच्छे से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे। देखिए, आज के इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे 25 एमसीक्यूज आपके जीएस के रिलेटेड होंगे। देखिए, अगर हम बात करते हैं Jammu and Kashmir high court junior assistant exam की, तो आपको जीएस पोर्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, और अगर हम लास्ट ईयर के पेपर की बात करते हैं तो आपको सारे क्वेश्चन, मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चन थे वो Current Affairs के रिलेटेड पूछे गए थे, ठीक है ना। तो आपको पता होना चाहिए, हम आपके लिए Current Affairs पे लेक्चर लाते हैं, टॉपिक वाइज लाते हैं और आप वो वीडियोस देखते होंगे। अगर अभी तक नहीं देखे हुए प्लीज़ जाके देख लेना, आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। प्लेलिस्ट में वीडियोज़ पड़े होंगे। ओके, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, ताकि आपको डेली हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन टाइमली मिलते रहें। इस वीडियो में हमारे पास 25 एमसीक्यूज होंगे, ओके, और इंपॉर्टेंट होंगे, करंट रिलेटेड ही होंगे, ठीक है। आपने कोशिश करना है, वीडियो को पास करना है और पहले खुद आंसर देने की कोशिश करना है कि आप कितने क्वेश्चंस ठीक कर पा रहे हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक आइडिया भी हो जाएगा कि आपको एक्चुअल में पढ़ना क्या है। और ये हमारे पास पार्ट फर्स्ट रहेगा, हम इसी तरह आपके लिए वीडियोस लाते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, पहला क्वेश्चन पूछा गया है, who is the head of ICICI bank. आपको बताना है हेड कौन है आईसीआईसीआई बैंक के, अभी रिसेंटली कौन इसके हेड है। ऑप्शन ए है आपके सामने चंदा कोचर, ओके, उसके बाद आपके सामने है संदीप बख्शी, ऑप्शन सी है उदय कोटक और ऑप्शन डी है एन आर नारायणा मूर्ति। आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, करंट हेड कौन है आईसीआईसीआई बैंक के। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास Sandeep Bakshi. Okay, Sandeep Bakshi is the correct answer. याद रखना ये करंट हेड हैं आईसीआईसीआई बैंक के, तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपसे पूछेगा एग्जामिनर सीईओ कौन है हमारे पास अभी आईसीआईसीआई बैंक के, तो ये हमारे पास यहाँ पे संदीप बख्शी है। इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर हम इसके हेडक्वार्टर की बात करते हैं तो मुंबई में है, ठीक है, मुंबई में आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। फाउंड किया गया था 1994 में, ओके, कहाँ पे? वडोदरा में। कहाँ पे? वडोदरा में। इंपॉर्टेंट होगा। चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है, who is the new CEO of J and K bank. चलिए बताएं, new CEO J and K bank के कौन है? Option A Rajesh Kumar, option B Baldev Prakash, option C Anil Sharma, option D Vikram Singh. आपको बताना है हमारे पास new CEO J and K bank के कौन है। तो इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास बलदेव प्रकाश। ओके, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो इसका हेडक्वार्टर है वो हमारे पास श्रीनगर में भी है, इंपॉर्टेंट है, जम्मू में भी है। लेकिन आपको एक चीज़ याद रखनी है कि जो हमारे पास जम्मू एंड कश्मीर बैंक है, ओके, ये फाउंड कब किया गया था? फर्स्ट अक्टूबर, ये हमारे पास फर्स्ट अक्टूबर 1938 में किया गया था, ये डेट याद रखना। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि तब हमारे पास यहाँ पे प्रिंसली स्टेट थी और रूलर कौन थे? महाराजा हरि सिंह थे, उन्होंने ही इसको स्टेब्लिश किया था। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की।
क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है आपके सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Who is the current secretary general of the United Nation having held the position since January first 2017? आपसे करंट सेक्रेटरी जनरल पूछे गए हैं यूनाइटेड नेशन के। बैन की मून, कोफी अनन या फिर बोट्रस वैली, एंटोनियो गुटेरेस। आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। करंट सेक्रेटरी जनरल कौन है यूनाइटेड नेशन के? तो इस क्वेश्चन का आंसर है एंटोनियो गुटेरेस। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, करंट सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशन के। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। जब हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशन की तो 24 अक्टूबर की बात है, ओके, 1945 में San Francisco California, sorry United State में सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में ये हमारे पास क्या हुआ था, आपको पता होना चाहिए, यूनाइटेड नेशन को फाउंड किया गया था। और डेट मैंने आपको बता दी 24 अक्टूबर 1945। ओके, तो यहाँ पे आपने याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा, हेडक्वार्टर भी इसका न्यूयॉर्क में है। कहाँ पे है? न्यूयॉर्क में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगर आपने हमा-, हमारा पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन किया हुआ जिसमें हम डेली लेक्चर्स के पीडीएफ डालते हैं, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ फी रहने वाली है। 11 से आपके मॉक टेस्ट भी स्टार्ट होंगे। आप कमेंट बॉक्स में बता देना आपको सेक्शनल, अ, टेस्ट चाहिए या फिर फुल लेंथ मॉक टेस्ट चाहिए। ओके, लेकिन हमारे टेस्ट जो होंगे वो ओ एम आर बेस्ड होंगे, आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा, आपने इनको करना है आराम से, ठीक है, क्योंकि ओ एम आर ज़्यादा ही हेल्प करते हैं एग्जाम में, तो आपको ये 11 से प्रोवाइड किए जाएंगे। और आपने कमेंट बॉक्स में बताना है कि सेक्शनल चाहिए या फुल लेंथ चाहिए। बाकी आपको लेक्चर्स के पीडीएफ, इंग्लिश, कंप्यूटर और जो हमारे पास कोर्ट रिलेटेड हो गया, Current Affairs के एमसीक्यूज की बात करें, टॉपिक वाइज करंट अफेयर की बात करें, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे वो आपको मिलते रहेंगे और मिल जाएंगे, ठीक है। इस नंबर पे आपने क्या करना है, मैसेज डालना है कि हमें पेड ग्रुप में ऐड कर दो और आपको ये सब कुछ मटेरियल प्रोवाइड कर दिया जाएगा। टोटल फी फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ रहने वाली है। ओके, तो आप इस नंबर पे मैसेज कर देना, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। और मॉक टेस्ट भी आपको इसी में कवर हो जाएंगे फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे पूछा गया है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पूछा गया है, who is the current president of World Bank as of 2023। Current आपको प्रेसिडेंट बताना है कौन है वर्ल्ड बैंक के as of 2023। Option A David Malpass, option B Kristalina Georgieva, okay, और उसके बाद है हमारे पास अजय बंगा, मार्क कैनी। बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। करंट प्रेसिडेंट वर्ल्ड बैंक के कौन हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है अजय बंगा। ओके, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ है वर्ल्ड बैंक का? वाशिंगटन डीसी में है, इंपॉर्टेंट है, वाशिंगटन डीसी में हमारे पास हेडक्वार्टर है इसका। ओके, यूनाइटेड स्टेट में। प्रेसिडेंट इसके अजय बंगा हैं, इंपॉर्टेंट है। ओके, याद रखना, इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। और जुलाई, एक डेट याद रखना, जुलाई 1944 में ये हमारे पास फाउंड किया गया था। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। Who is the administrator of NASA in 2024? बताएं। Charles Bolden, Bill Nelson, Jim Bryden, O'Keefe. क्या आंसर होगा? एडमिनिस्ट्रेटर कौन है नासा के 2024 में? तो इस क्वेश्चन का आंसर है बिल नेल्सन। याद रखना ये एडमिनिस्ट्रेटर है नासा के 2024 में। नासा क्या है? National Aeronautics and Space Administration, याद रखना इंपॉर्टेंट होगा। और अगर हम इसके, अ, बात करते हैं फाउंडर की, तो इसके फाउंडर थे वाइट नोट कर लो, वाइट डी आइसन होवर। ओके, ये इसके क्या थे हमारे पास, इसके फाउंडर थे। और ये फाउंड कब किया गया था? ये हमारे पास 29 जुलाई 1958 में यूनाइटेड स्टेट में हमारे पास फाउंड किया गया था। नासा की बात कर रहा हूँ, ठीक है, गवर्नमेंट एजेंसी है ये, और हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन डीसी में है। कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में, इंपॉर्टेंट हो जाएगा, यूनाइटेड स्टेट में। और इसके एडमिनिस्ट्रेटर कौन है हमारे पास? बिल नेल्सन है। चलिए question number six, who is the secretary general of ASEAN in 2024? Secretary general कौन है एशियान के 2024 में? डॉक्टर काओ किम हॉन, ओके, लिम जोक होई, सुरिन पित्सुवन या फिर हमारे पास ली लोंग मिन। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर है डॉक्टर काओ किम होन। याद रखना ये हमारे पास सेक्रेटरी जनरल है एशियान के 2024 में, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एशियान क्या हुआ? एसोसिएशन ऑफ, नोट कर सकते हैं आप, association of South East Asian nation, okay, South East Asian nations. अगर हम बात करते हैं इसके बारे में, ये क्या है, एक पॉलिटिकल और हमारे पास पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक यूनियन है 10 स्टेट्स की साउथ ईस्ट एशिया में, ओके। और हेडक्वार्टर इसका हमारे पास इंडोनेशिया में है, ये भी आप याद रख सकते हैं कहाँ पे है, इंडोनेशिया में, ठीक है, जकार्ता इंडोनेशिया में है। और ये फाउंड की गई थी हमारे पास, एशियन की बात करें तो ये हमारे पास 8 अगस्त, नोट कर सकते हैं आप, 8 अगस्त 1967 में बैंकॉक थाईलैंड में। तो ये आप याद रख लेना कहाँ पे, बैंकॉक थाईलैंड में हमारे पास ये फाउंड किया गया था, ओके। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर था डॉक्टर काओ किम और। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं मोहम्मद बरकिंडो, पूछा गया गया है secretary general of OPEC in 2024, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 पूछा गया है who is the secretary general of OPEC in 2024। OPEC की बात करें तो ऑप्शन पूछे गए मोहम्मद बरकिंडो, ऑप्शन बी पूछा गया हैतमल गयास, ऑप्शन सी पूछा गया अली अल नाइमी, ऑप्शन डी पूछा गया अब्दुल्ला सलीम अल बदरी। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर है हैतमल गयास, इंपॉर्टेंट है तो याद रख लेना। हैतमल गयास जो है ये हमारे पास क्या है, सेक्रेटरी जनरल है ओपेक के 2024 में, इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ओके। और जो हमारे पास इसका फुल एब्रीविएशन क्या होता है, organisation of the petroleum exporting countries. Last year आपको एक दो क्वेश्चन इस तरह से भी आए हुए थे, ठीक है। तो organisation of the petroleum exporting country याद रखना, ये एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है और ये क्रिएट की गई थी बगदाद में। कहाँ पे? बगदाद में, इंपॉर्टेंट होगा। कॉन्फ्रेंस हुई थी इसकी सितंबर 10 से 14 के बीच में 1960 में बाई ईरान, ठीक है, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia and जो हमारे पास वेनेजुएला है। तो ये आप याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा। 14 सितंबर 1960 में ये हमारे पास इंपॉर्टेंट है, बगदाद में ये हमारे पास क्या किया गया था, क्रिएट किया गया था। और इसमें फर्स्ट 5 मेंबर कौन कौन से थे, Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia and Venezuela थे, ओके, इंपॉर्टेंट होगा, ओके। और एज ऑफ जनवरी 2024 की बात करें तो इसके 12 मेंबर हैं, ठीक है, 12 मेंबर हैं, याद रखना, इंपॉर्टेंट होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है who became a one day chief minister of Uttarakhand at the age of twenty. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पूछा गया है who became a one day chief minister of Uttarakhand at the age of twenty. Priyanka Sharma, Srishti Goswami, Bharti Singh, Anisha Sharma. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, याद रखना। तो इस क्वेश्चन का आंसर है सृष्टि गोस्वामी जो है ये हमारे पास क्या बनी है, वन डे चीफ मिनिस्टर बनी थी, आपको पता होना चाहिए उत्तराखंड स्टेट की, ठीक है। तो इनकी एज कितनी है, ट्वेंटी ईयर्स, ओके, याद रखना। Question number nine, who is the first women officer in the Indian Air Force to receive a gallantry award. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फर्स्ट वुमेन ऑफिसर ये बनी है इंडियन एयर फोर्स में जिनने रिसीव किया है गैलेंट्री अवार्ड, तो ये कौन है? Flight lieutenant Anjali Gupta, wing commander Deepika Mishra या फिर squadron leader Priya Sharma, wing commander Deepika Mishra. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? First women officer in the Indian Air Force, इस क्वेश्चन का आंसर है wing commander Deepika Mishra. Okay, important होगा, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और ये फर्स्ट वुमेन ऑफिसर बनी है इंडियन एयर फोर्स में जिन्होंने रिसीव किया है गैलेंट्री अवार्ड। इस तरह के क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, चलिए question number ten. Question number ten पूछा गया who is the first women to serve as the chairman. Question को समझना, who is the first women to serve as the chairman and managing director of the oil and natural gas corporation O N G C. ये मैं 2024 की बात कर रहा हूँ प्यारे दोस्तों, 2024 की। निर्मला सीतारमन, इंदिरा नोई या फिर डॉक्टर अलका मित्तल, किरण मजुमदार शाह। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास डॉक्टर अलका मित्तल। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना। ये फर्स्ट वुमेन है जिनने सर्व किया है chairman and managing director of oil and natural gas corporation. Important question है, क्वेश्चन नंबर टेन याद रख लेना। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है who made history by becoming the first women जज advocate general of Indian army. ये भी हमारे पास करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो सारे क्वेश्चन करंट अफेयर्स के रिलेटेड है। बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Who made history by becoming the first women जज advocate general of Indian army. ये क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। Lieutenant colonel Jyoti Sharma, colonel Anita Sharma या फिर major general Priya Singh, captain Neha Verma. क्या आंसर होगा? Who made history by becoming the first women जज advocate general of Indian army. तो इस क्वेश्चन का आंसर है lieutenant colonel Jyoti Sharma. Okay, option number A इसका करेक्ट आंसर है। उनने हिस्ट्री क्रिएट की है by becoming the first women जज advocate general of the Indian army. Okay, question number twelve आपसे पूछा गया है who is the first Hindu women in Pakistan to become a deputy superintendent of police DSP. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये भी फर्स्ट हिंदू वुमेन है पाकिस्तान में जो क्या बनी है, डिप्टी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस बनी है डीएसपी। बताएं अदिति शर्मा, मनीषा रुपेटा, कविता सिंह, पूजा मल्होत्रा। क्या आंसर होगा इसका? इस क्वेश्चन का आंसर है मनीषा रुपेटा। याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करते हैं। Who become the first women president of Tanzania. आपसे पूछा गया है कि कौन बनी है फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट तंजानिया की। ओके, ऑप्शन है जूलिया वोंग, आशा रोज या फिर जकाया किकवेटे, ऑप्शन डी है डॉक्टर सामिया हसन। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ये भी हमारे पास फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट बनी है तंजानिया की, तो इस क्वेश्चन का आंसर है doctor Samia Hassan. Option number D is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 14 पूछा गया, who is the current CEO of Flipkart. मैंने आपको ये भी पढ़ाया था और ऊपर वाला क्वेश्चन भी कवर करवाया हुआ है करंट अफेयर में, ये सारी चीजें कवर करवाई हुई हैं तभी यहाँ पे क्वेश्चन लाए हैं। तो करंट सीईओ कौन है फ्लिपकार्ट के? कल्याण कृष्णमूर्ति है, बिन्नी बंसल है, मुकेश बंसल है, राजेश मगो है। क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का आंसर है कल्याण कृष्णमूर्ति। ओके, ये क्या है? करंट सीईओ है फ्लिपकार्ट के, इंपॉर्टेंट हो जाएगा। चलिए, who was the chief guest at India seventy fifth Republic Day celebration? बताएँ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ऑप्शन आपके सामने बोरिस जॉनसन, इमानुएल मैक्रोन या फिर जस्टिस ट्रूडो या फिर जो बाइडन। क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का, जल्दी से बता दें। तो इस क्वेश्चन का आंसर है इमानुएल मैक्रोन जो है ये हमारे पास आपको पता होना चाहिए चीफ गेस्ट थे India seventy fifth Republic Day celebration के, तो इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये प्रेसिडेंट है कहाँ के? फ्रांस के, ठीक है। इमानुएल मैक्रोन कहाँ के प्रेसिडेंट हैं? फ्रांस के हैं, तो याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा। इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। और आपको I think seventy fourth, uh, Republic Day celebration का जो चीफ गेस्ट है वो पूछा गया था लास्ट ईयर। ओके, चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ये आपको नोट्स वगैरह मिल जाएंगे, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जो नंबर आपको बताया है आप उसमें मैसेज कर देना। क्वेश्चन नंबर 16 पूछा गया है, what was the primary theme of Odisha tableau that won first place in 2024? Option A agriculture innovation, urban development, women empowerment and handloom, environmental conservation. बताएं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो अगर हम बात करते हैं इस क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चन का आंसर है वुमेन एम्पावरमेंट एंड हैंडलूम। याद रखना ये प्राइमरी थीम था उड़ीसा टेब्लू का और यही इसी ने फर्स्ट प्लेस यहाँ पे ली थी, इंपॉर्टेंट हो जाएगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। 17 आपसे पूछा गया है, who is the project director for Chandrayaan 3 a lunar mission by the Indian Space Research Organisation ISRO? Doctor K Sivan, P Veeramuthuvel या फिर डॉक्टर विक्रम साराभाई, आर हुटन। इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। पी वीरामुथुवेल की बात करें तो ये हमारे पास प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे चंद्रयान 3 के, जो हमारे पास एक लूनर मिशन था, किसके थ्रू करवाया गया? By Indian Space Research Organisation के थ्रू, इसरो के थ्रू। इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो याद रख लेना इनका नाम क्या था, पी वीरामुथुवेल, इंपॉर्टेंट होगा। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया, what does LUPEX stand for? ये लुपेक्स क्या है? Lunar universal polar exploration, lunar unmanned polar expedition, lunar polar exploration mission या फिर लूनर प्लेनेटरी एक्सप्लोरेशन प्रोजेक्ट। क्या आंसर होगा इसका? इस क्वेश्चन का आंसर है lunar polar exploration mission, option number C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ओके, याद रख लेना। फिर आपसे क्वेश्चन नंबर 19 पूछा गया है, which countries were significantly impacted by cyclone Mocha? कि कौन से कंट्री जो है इंपैक्ट हुए हैं किसके थ्रू? साइक्लोन मोचा के थ्रू। तो बताएं which countries were significantly impacted by cyclone Mocha? India and Thailand, Bangladesh and Myanmar, Sri Lanka and Maldives, Vietnam and Cambodia. तो इस क्वेश्चन का आंसर है बांग्लादेश एंड म्यांमार जो है ये हमारे पास इंपैक्ट हुए थे साइक्लोन मोचा के थ्रू। तो ये आप याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा cyclone Mocha. Okay, question number 20, as of June 2024 which super computer holds the title of the number 1 super computer in the world? कि बात कर रहा है जून 2024 की कि कौन सा सुपर कंप्यूटर है जिसने होल्ड किया title of number 1 super computer in the world? Summit, Fugaku, Frontier या फिर सैरा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा?
इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास Frontier. Okay, as of June 2024 Frontier जो सुपर कंप्यूटर है इसने होल्ड्स किया title of number 1 super computer in the world. Question number 21 है, what is the new name of Firozabad Uttar Pradesh. ये फिरोजाबाद कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। इसका न्यू नेम क्या है? नेम इसका चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे चंद्रापुर, चंद्रानगर, फिरोजाबाद, चंद्रागुप्ता। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास चंद्रापुर, चंद्रानगर। ओके, इसका नाम अब चंद्रानगर रखा गया है। किसका? फिरोजाबाद का। इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये तो पहला नाम था, यहाँ पे ये तो गलत है, और उसके बाद हमारे पास चंद्रापुर भी नहीं है, इसका आंसर है चंद्रानगर। इंपॉर्टेंट होगा, न्यू नेम है फिरोजाबाद का, इंपॉर्टेंट होगा। ओके, इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 पूछा गया है, who has been named the league ambassador for the South Africa 20 league. यहाँ पे साउथ अफ्रीका 20 लीग के हमारे पास लीग एम्बेसडर कौन है? एम एस धोनी, दिनेश कार्तिक, विराट कोहली, रोहित शर्मा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर है दिनेश कार्तिक। ओके, याद रख लेना, ये हमारे पास चुने गए हैं ब्रांड एम्बेसडर किसके लिए? South Africa T twenty league के लिए। तो इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम में। ब्रांड एम्बेसडर पे मैं एक और वीडियो लाऊंगा जिसमें सारे कवर कर दूंगा। ओके, फिर what is the Oxford dictionary word of the year for 2024? कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी वर्ड कौन सा है 2024 के लिए? कम्युनिटी, कोलैबोरेशन, कनेक्शन, कम्युनिकेशन। इस क्वेश्चन का आंसर है connection. Connection is the Oxford dictionary word of the year for 2024। याद रख लेना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। फिर आपसे क्वेश्चन नंबर 24 पूछा गया है, what is the Savera programme launch by the Haryana government focused on. कि जो सवेरा प्रोग्राम है ये लॉन्च किया है हरियाणा गवर्नमेंट ने, इसका फोकस किस पे है? Diabetes awareness, breast cancer screening, heart disease prevention, maternal health education. तो इस क्वेश्चन का आंसर है ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग। ओके, याद रखना, इंपॉर्टेंट होगा। ये हमारे पास सवेरा प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया हरियाणा गवर्नमेंट के थ्रू। ओके, क्वेश्चन नंबर 25 आपसे पूछा गया है, where will the UNESCO world heritage committee hold its 46 session in 2024? Paris France, New Delhi India, Tokyo Japan, Cairo Egypt. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर है न्यू दिल्ली इंडिया। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इन न्यू दिल्ली इंडिया जो हमारे पास यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है ये होल्ड करेगी अपना 46 सेशन 2024 में। हमने इस वीडियो में 25 एमसीक्यूज डिस्कस किए, आपने कितने ठीक किए आप कमेंट बॉक्स में बता देना, और इसी तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। हम इसी तरह आपके लिए वीडियोज लाते रहेंगे। और बाकी ग्रुप के लिए मैंने आपको बता दिया, ये वाला नंबर है, आप इस नंबर पे मैसेज कर देना, आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दिए जाएंगे और मॉक टेस्ट वगैरह भी आपके करवाए जाएंगे। फोर डबल नाइन रुपीज़ इसकी फी रहने वाली है। ओके, इतने रखते हैं इस वीडियो में। Take care of yourself.